Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल जेके स्टडी Strategy में। तो कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे और पढ़ाई भी अच्छे, अच्छी तरह से कर ही रहे होंगे। तो जैसा कि हमने कल पूरे एक्ट जो इम्पोर्टेंट थे हमने उनको कवर किया 1773 से लेकर 1947 तक। तो आज हम करने वाले हैं making of the Indian constitution. आज हम डिस्कस करेंगे कि हमारा जो Constitution बना है उसमें किस किन किन का किन किन जो हमारे फ्री फ्रीडम फाइटर्स थे, कॉन्स्टिट्यूशनल मेकर्स थे, किन किन का योगदान रहा है। तो आज हम शुरू करने वाले हैं, तो जुड़े रहिए एंड तक और पढ़िए हमारे साथ making of the Indian constitution. तो इसमें क्या होता है, तो सबसे पहले हम देखते हैं क्या होता है कि In 1934, the idea of the Constituent Assembly for India was put forward for the first time by M N Roy. तो अगर हम देखें जो हमारा indian constitution है, प्रेजेंट जो हमारा indian constitution है, वो, वो जो है 1935 में सबसे पहले जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के लिए जो डिमांड, जो मतलब कदम रखा गया था, सबसे पहले किसने ये स्टेप चलाया था, वो थे वो थे हमारे एम एन रॉय थे। तो इन्होंने कब शुरुआत की है, इन्होंने कब कॉन्स्टिट्यूएंट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की शुरुआत की है, मांग की है, इन्होंने मांग की थी 1934 में। तो फिर क्या होता है, in 1935 the Indian National Congress, 1935 में जो इंडियन नेशनल कांग्रेस होती है, for the first time officially demanded a constituent assembly to frame the constitution of India. 1934 में हमने देखा कि जो एम एन रॉय थे उन्होंने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की डिमांड की थी, और जब 1905, 1935 में क्या हुआ, इंडियन नेशनल कांग्रेस ने पहली बार ऑफिशियली डिमांड की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की एक इंडिया के लिए Constitution फ्रेम करने के लिए। फिर क्या होता है, इन 1938, 1938 में जवाहरलाल नेहरू जी जो थे उन्होंने क्या किया, on behalf of Indian National Congress, Indian National Congress की बिहाफ पे, मतलब उनकी तरफ से, इंडियन नेशनल कांग्रेस की तरफ से उन्होंने क्या डिक्लेयर किया, that the constitution of free India must be framed without outside interference by a constituent assembly elected on the basis of adult franchise. तो जो हमारे जवाहरलाल नेहरू हैं उन्होंने क्या किया था, 1935 में उन्होंने भी कांग्रेस की तरफ से ये डिक्लेयर किया कि जो इंडिया है, इंडिया के लिए एक Constitution, फ्री इंडिया के लिए एक Constitution बनाना चाहिए हमें, और उस पर कोई भी बाहर का इंटरफेरेंस हमें नहीं चाहिए।
तो जो ब्रिटिश ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उन्होंने इस डिमांड को एक्सेप्ट कर लिया। तो वो इंडिया के लिए ऑफ़र लेके आए जिसको हम अगस्त ऑफ़र के नाम से भी जानते हैं। तो ये अगस्त ऑफ़र 1940 में इंडिया में आया। फिर जो हमारा अगला पॉइंट है, in 1942 Sir Stafford Cripps, a member of a cabinet, came to India with a draft proposal an independent constitution to be adopted after World War Second. तो क्या होता है 1942 में सर स्टैफोर्ड क्रिप्स जो थे, एक मेंबर थे, वो कैबिनेट के जो मेंबर थे एक, वो इंडिया में आए और उन्होंने ये प्रपोजल लाया कि इंडियन इंडिया के लिए एक इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जाएगा सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद। तो सेकेंड वर्ल्ड वार हमारी कब हुई है? 1942 से लेकर 45 तक हमारी सेकेंड वर्ल्ड वार चली है। तो जो सर स्टैफर्ड क्रिप्स थे उन्होंने कहा कि इंडिया के लिए एक इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशन बनेगा after the second world war. तो नेक्स्ट हमारा क्या है, this mission was rejected by the Muslim League. लेकिन ये जो क्रिप्स मिशन था 1942 में जो आया क्रिप्स मिशन, तो ये जो था मुस्लिम लीग के द्वारा इसको रिजेक्ट किया गया। क्यों रिजेक्ट किया गया? Because they wanted India divided into two autonomous state. क्योंकि जो मुस्लिम लीग थी वो चाहते थे कि इंडिया को हम दो अलग अलग स्टेटों में डिवाइड करें, उनको अपना अपना कॉन्स्टिट्यूट कॉन्स्टिट्यूशन हो, अलग अलग कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली के साथ साथ हम इंडिया को डिवाइड करके दो ऑटोनॉमस स्टेट्स बनाएँ। तो अब हम देखते हैं कि composition of the constituent assembly. Composition क्या होता है? संगठन यानी जोड़। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो है उसका क्या मतलब क्या, कैसे उसका जोड़ हुआ है, अब हम वो देखेंगे। तो इसमें क्या होता है, the constituent assembly was constituted in November 1946। ये जो डेट है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना ज़रूरी है, तो प्लीज़ साथ साथ में ही इनको नोट डाउन करते जाइए। तो जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी इंडिया के लिए, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी नवंबर 1946 में इसको बनाया गया, कॉन्स्टिट्यूट किया गया under the scheme formulated by the cabinet mission plan. Cabinet mission plan जो था उसके अंडर जो जो स्कीम थी उसके अंडर इसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया। तो इसके कुछ की फीचर्स हैं, की फीचर्स हैं इस स्कीम के कौन कौन से हैं वो। सबसे पहले क्या होता है, जो हमारा जो हमारा ये है composition of the constituent assembly, इसमें क्या होता है, सबसे पहले इसमें होता है the total strength of the constituent assembly was to be 389। तो जो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्रिप्स सर स्टैफोर्ड क्रिप्स को भेजा 1942 में, तो उन्होंने एक जो स्कीम फॉर्मुलेट की उसके अंडर क्या था कि जो स्ट्रेंथ होगी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की वो क्या होगी, 389 होंगे उसमें आ, मतलब मेंबर उसमें 389 होंगे, जिसमें से 296 सीट्स जो होंगी वो किसको अलॉट की जाएँगी, ब्रिटिश इंडिया को। ब्रिटिश इंडिया यानी जो भी पोसेशन, जो भी मा, मालिकियत ब्रिटिश इंडिया के पास थी, ब्रिटिशर्स के पास थी इंडिया में, उसको हम ब्रिटिश इंडिया बोलते हैं। तो जो 389 सीटें थी उनमें से 296 सीटें जो होंगी वो किसको अलॉट की जाएँगी, किसको दी जाएँगी, ब्रिटिश इंडिया को। And 93 seats were to be princely state, और जो 93 सीट्स होंगी वो प्रिंसली स्टेट्स को दी जाएँगी। तो प्रिंसली स्टेट्स का मतलब होता है कि जहाँ पर राजा महाराजाओं का राज होगा, ब्रिटिशर्स उसमें कोई इंटरफेरेंस नहीं करेंगे डायरेक्टली। तो सेकंड जो हमारा स्टेप है, आउट ऑफ 296 सीट, अब जो 296 सीटें जो थी ब्रिटिश इंडिया को अलॉट की हुई थी उसमें क्या होता है, allotted to the British India, 292 members were to be drawn from 11 governor provinces and 4 from the 4 chief commissioner provinces, one from each. अब इसमें क्या होगा, जो 296 सीट्स ब्रिटिश इंडिया को दी हुई थी उसमें से 292 सीटें जो मेंबर्स होंगे वो 11 गवर्नर प्रोविंसेस से आएँगे, चार आएँगे, चार गवर्नर प्रोविंसेस से आएँगे और चार कमिश्नर, चीफ कमिश्नर प्रोविंसेस से आएँगे, यानी एक जो मेंबर होगा एक प्रोविंसेस से आएगा। तो फिर क्या होता है इसमें, रफली one seat was to be allotted for every million population, यानी एक जो मेंबर होगा वो मिलियन पॉपुलेशन को आगे रिप्रेजेंट करेगा। इनका मतलब यही था कि रफली जो एक सीट थी वो वन मिलियन पॉपुलेशन के लिए एक सीट अलॉट की गई थी। फिर क्या होता है, seats allotted to each British province were to be divided among three principal communities. जो भी ब्रिटिश प्रोविंस को सीट एलोकेट की हुई थी उनमें तीन मेजर जो कम्युनिटीज़ थी उनमें उनको डिवाइड किया गया था। फर्स्ट हमारी मेजर कम्युनिटी है Muslim, second Sikh and third general. General यानी कोई भी मुस्लिम एंड सिख के अलावा कोई भी जो थे, हिंदू वगैरह हो गए, कोई भी जो कम्युनिटीज़ थी वो जनरल कैटेगरी में आती हैं। In proportion to their population, population के हिसाब से उनको डिवाइड किया गया तीन मेजर कम्युनिटीज़ में। तो नेक्स्ट हमारा क्या है point, the representatives of the princely states were to be nominated by the head of the princely state. जो रिप्रेजेंटेटिव होगा प्रिंसली स्टेट का, प्रिंसली स्टेट्स का जो रिप्रेजेंटेटिव होगा उसे कौन नॉमिनेट करेगा, वो नॉमिनेट किए जाएँगे uh, किसके द्वारा, heads of the princely state. जो प्रिंसली स्टेट के हेड होंगे उनके द्वारा ही representative of the princely states जो है वो नॉमिनेट किए जाएँगे।
नेक्स्ट हमारा है the election to the constituent assembly, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के इलेक्शन हुए थे फॉर 296 सीट्स जो अलॉट अलॉट की गई थी ब्रिटिश इंडियन प्रोविंसेस को, तो वो कब हुए थे? वर हेल्ड इन जुलाई अगस्त में हुए थे 1946 में। The National Congress won 208 seat, जो हमारी इंडियन नेशनल कांग्रेस थी उन्होंने 208 सीट्स जीती। जो मुस्लिम लीग थी उन्होंने 73 सीट्स जीती और जो छोटे छोटे ग्रुप्स थे इंडिपेंडेंट जो छोटे छोटे ग्रुप थे बचे हुए उनको पंद्रह सीटें मिली। फिर इसके बाद क्या होता है, इसके बाद है हावेवर the 93 seats, जो 93 सीट्स प्रिंसली स्टेट्स को थी वो फिल नहीं की गई। क्यों नहीं की गई? क्योंकि जो प्रिंसली स्टेट्स थी वो इसमें uh, मतलब इसमें नहीं आना चाहते थे, यहाँ से मतलब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली से दूर ही रहना चाहते, इसी रहना चाहते थे, इसीलिए वो 93 सीट्स जो थी वो भरी नहीं गई, यानी वो खाली ही रही थी। फिर इसके बाद हम देखते हैं, हमने अभी देखा कि कॉम्पोजिशन ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हमने पढ़ा, अभी हम देखेंगे working of the Indian constitution, यानी क्या क्या काम किया गया इंडियन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को बनाने के लिए। Working of the constituent assembly यानी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को काम कर, बनाने के लिए क्या क्या काम करना पड़ा। सबसे पहले क्या होता है इसमें, First meeting was held on December 9, 1946. दिसंबर 9, 1946 में पहली मीटिंग होती है किसकी? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की। तो जो मुस्लिम लीग थी वो पहले से ही अपोज कर रही थी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को, तो उन्होंने दिसंबर 9, 1946 में इस जो ये मीटिंग थी इसको बाइकआउट कर लिया, यानी उन्होंने इसको यानी इन्होंने यानी इन्होंने इसे अटेंड नहीं किया, इस मीटिंग में ये नहीं गए। तो जो ये मीटिंग थी ये सिर्फ टू, सिर्फ नहीं मतलब 211 मेंबर्स इनमें जो थे वो मौजूद थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, जो दिसंबर 9 1946 में होती है। तो जो सेकंड है हमारा पॉइंट, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जो ओल्डेस्ट मेंबर थे उनको एज अ टेम्परेरी प्रेसिडेंट उनको आ, मतलब अपॉइंट किया गया। फ्रेंच प्रैक्टिस को फॉलो करते हुए उनको as a as a temporary president उनको अपॉइंट किया गया। uh, फिर उसके बाद है हमारा point third, doctor Rajendra Prasad was elected as the member of a constituent assembly. जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं उन्हें मेंबर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का मेंबर चुना जाता है। फिर उसके बाद है हमारा जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं उन दो वाइस प्रेसिडेंट चुने जाते हैं। हमारे पहले वाइस प्रेसिडेंट एक आगे H C Mukherjee and the second is V T Krishnamachari, इन दोनों को वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया। दो बंधु को वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया। फिर उसके बाद है हमारा fifth point is Jawaharlal Nehru moved a historic resolution on December 13, 1946. It laid down the fundamentals and philosophy of the Constitution. तो जो जवाहरलाल नेहरू जो थे उन्होंने हिस्टोरिक रेजोल्यूशन एक लाया जिसमें यानी फंडामेंटल और फिलॉसफी Constitution की बताई जाती है। तो जो रेजोल्यूशन था उसमें यही था कि मतलब किस तरह से हमारा Constitution होना चाहिए। एक Constitution की हमें यहाँ पर इसकी इंट्रोडक्शन मिलती है। तो ये जो हमारा हिस्टोरिक रेजोल्यूशन ये जो लाया गया था ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन इनके द्वारा, यही बाद में जो हमारा प्रीमेबल उसका ही मॉडिफाइड वर्जन है। तो हमारा सिक्स्थ पॉइंट है all the powers and authority of sovereign independent India its constituent parts and organs of government are derived from the people. अब इसमें क्या कहा जाता है? इसमें कहा जाता है जो हमारा ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन लाया था जवाहरलाल नेहरू जी ने थर्टीन दिसंबर 1946 में, जो ये हमारा ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पास किया उन्होंने, इसमें क्या कहा गया था कि जो भी पावर्स एंड अथॉरिटी होंगी सॉवरेन इंडिपेंडेंट इंडिया की, वो किसके हाथ में होंगी? सारे जो गवर्नमेंट के जो काम होंगे वो पीपल के हाथ में होंगे। तो जो हमारा सेवेंथ पॉइंट है, this resolution was adopted on twenty twenty second nineteen forty seven by the assembly. तो बीस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को इस रेजोल्यूशन को अडॉप्ट किया गया, जो बाद में हमारा प्रीमेबल भी बन जाता है, मॉडिफाई किया जाता है, इसको प्रीमेबल बनाया जाता है फिर। तो यहाँ पर, यहाँ फ्रेमेबल नहीं है, यहाँ प्रीमेबल है, P R E M E M B preamble है यहाँ पर। तो यहाँ ये फ्रेमेबल नहीं है, यहाँ लिखने में कुछ दिक्कत हो गई है। तो जो प्रेजेंट प्रीमेबल है Constitution का is a modified version of objective resolution. तो ये हमने पहले भी डिस्कस किया कि जो हमारा प्रेजेंट प्रीमेबल है indian constitution का, वो एक मॉडिफाइड वर्जन है ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन का। तो हमारा नाइन्थ पॉइंट क्या है? Wherein adequate safeguards shall be provided for minorities, backward and tribal areas and depressed and other backward classes. अब जो आ, अब क्या हुआ इसमें ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो था, इसमें ये कहा गया कि जो माइनॉरिटीज़ और बैकवर्ड एंड ट्राइबल एरियाज़ हैं और जो भी डिप्रेस्ड और दूसरे बैकवर्ड क्लासेस हैं, उनको मतलब जीने के लायक उनको सेफगार्ड्स सेफगार्ड्स प्रोवाइड किए जाएँगे, उनको सहूलियत दी जाएगी कि वो अपनी ज़िंदगी अच्छे से जिएँ। फिर उसके बाद हम देखते हैं changes of the Indian changes of the Independence Act 1947। अब जो चेंजेस क्या हुई थी इंडियन एक्ट 1947 के द्वारा, अब हम उन्हें डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले क्या होता है इसमें? Members of princely state and Muslim League जो मेंबर्स थे princely state and Muslim League के, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 19 टू थाउज़ेंड नाइनटीन नाइनटीन तक जो जम्मू कश्मीर स्टेट है वो प्रिंसली स्टेट थी, लेकिन जब आर्टिकल तीन सौ सत्तर पैंतीस ए हट गया तो अब स्टेट अब जो ये यूटी है जम्मू कश्मीर की, इसको प्रिंसली स्टेट का स्टेटस नहीं है तो प्रिंसली स्टेट वो ही होती हैं। तो क्या है अब जो मेंबर थे प्रिंसली स्टेट के और जो मुस्लिम लीग थी, मुस्लिम लीग कहाँ की? From Indian dominant Indian dominant की जो मुस्लिम लीग थी, उन्होंने क्या किया? Gradually began to join after independence of Mountbatten Plan of June three nineteen forty seven इन्होंने अब क्या ज्वाइन करना शुरू कर दिया? जो माउंट बैटन प्लान आया था 1947 में प्रिंसली स्टेट्स एंड जो मुस्लिम लीग थी, इन्होंने उसे ज्वाइन करना शुरू कर लिया। फिर क्या होता है इसमें? Indian Independence Act 1947 made changes in Constituent Assembly. जो इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 है, उसने बहुत सारी चेंजेस लाई कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में। तो वो कौन कौन सी चेंजेस है? Let's discuss them below. तो सबसे पहला जो है हमारा the constitu the assembly was made a fully sovereign body free to abrogate or alter any law. तो अब जो ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाई गई, इसमें क्या था कि ये जो असेंबली है अब वो सॉवरेन है। सॉवरेन यानी सुप्रीम है, सुप्रीम बॉडी है, फ्री है, कोई भी लॉ अगर चेंज करना है तो वो कर सकती है विदाउट एनी आउटसाइड इंटरफेरेंस। तो सेकंड क्या है हमारा point, two separate functions were assigned to the assembly. दो सेपरेट फंक्शन असाइन किए गए असेंबली के लिए, परफॉर्म्ड ऑन सेपरेट डेज, और इनको अलग अलग दिन दिनों में मतलब परफॉर्म किया जाने लगा। पहली क्या है हमारी, पहला फंक्शन हमारा लेजिस्लेटिव बॉडी आ गई, जिसको चेयर कर रहे थे, यानी जिसको जिसकी देखरेख कौन कर रहे थे, जी वी मावलंकर जी कर रहे थे। एंड द कॉन्स्टिट्यूएंट बॉडी जो थी उसको कौन चेयर कर रहे थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। फिर assembly become the first parliament of free India. These two functions continue till November 26 1949। अब क्या होता है, असेंबली, इसके बाद जो असेंबली है वो पहला पार्लियामेंट फ्री इंडिया का बन जाता है इन दो फंक्शंस के बाद। तो फिर क्या होता है, ये जो सॉरी, तो ये जो असेंबली के फंक्शंस होते हैं ये कब तक चलते हैं, नवंबर छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक चलते हैं ये। फिर उसके बाद हमारा थर्ड पॉइंट है, After uh, withdrawal of Muslim uh, League members, total strength came down to two twenty nine, 299 as against 389 under the Cabinet Mission Plan. अब क्या होता है, जो मुस्लिम लीग है उन्होंने बाइकआउट कर लिया था, जब उन्होंने विदड्रॉ कर लिया यानी छोड़ दिया, तो जो स्ट्रेंथ थी वो स्ट्रेंथ हमारी कहाँ तक 389 से 299 तक आ जाती है, जो कि कैबिनेट मिशन में इतनी मेंशन की हुई थी, तो 389 मेंशन की हुई थी, लेकिन जब मुस्लिम लीग ने छोड़ दिया इसको, वो अलग हो गए, तो हमारे पास मेंबर 299 ही रह जाते हैं। तो अब हम डिस्कस करेंगे कि फंक्शंस मतलब क्या-क्या फंक्शंस परफॉर्म किए गए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के द्वारा। तो अभी हम देखेंगे क्या-क्या फंक्शंस किए गए। तो फर्स्ट जो हमारा फंक्शन है वो है adopted the national flag on July twenty second nineteen hundred forty seven. तो जो हमारा नेशनल फ्लैग है तिरंगा, तो उसको कब अडॉप्ट किया गया है? Twenty second of July nineteen hundred forty seven में उसे अडॉप्ट किया गया है। And the second function is adopted national song and national anthem on January 24, 1950। तो जो हमारा national song and national anthem है उसे भी 24 जनवरी 1950 को उससे उन्नीस चौबीस जनवरी 1950 को अडॉप्ट किया गया है। फिर उसके बाद है हमारा थर्ड पॉइंट, थर्ड फंक्शन क्या है? Elected Rajendra Prasad as first president of India. जो हमारे राजेंद्र प्रसाद जी हैं पहले प्रेसिडेंट हैं इंडिया के, तो उन्हें कब अपॉइंट किया गया है? 24 जनवरी 1950। अब जो टोटल सेशंस थे, कितने सेशन हुए थे इस आ, आ, कितने सेशन हुए थे हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, तो ये सेशन हुए थे, टोटल सेशन हमारे पास 11 सेशन हुए थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के। एंड जो टोटल टाइम है कॉन्स्टिट्यू कॉन्स्टिट्यूशन को बनने का, वो कितना टाइम लगा है? दो साल लगे हैं, 11 महीने 18 दिन, ठीक है, two year eleven month eighteen days. And total जो खर्चा आया है वो कितना आया है? टोटल खर्चा हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनने के लिए 64 लाख का आया है। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि जो indian constitution है one of the largest constitution in the world, और ये रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है। तो इस पे जो टोटल एक्सपेंडिचर आया था, टोटल जो खर्चा आया था, वो हमारे पास 64 लाख का आया था। तो अब हम देखेंगे कि मेजर कमेटीज़ कौन-कौन सी हैं, बड़ी-बड़ी कौन-कौन सी कमेटीज़ थी और उनके जो उनको मतलब कौन चला रहे थे उन कमेटीज़ को। सबसे पहले जो है हमारे पास जवाहरलाल नेहरू, तो इनके पास कौन सी कमेटी थी? Union power union power committee, union constitution committee, states committee. तो ये जो कमेटीज़ थी, तीन कमेटियाँ, ये जवाहरलाल नेहरू जी के अंडर थी। तो सेकंड जो कमेटी है वो है हमारे पास डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के पास है रूल्स ऑफ प्रोसीजर कमेटी, यहाँ कमेटी की स्पेलिंग गलत लिखी है, स्टीयरिंग कमेटी। तो ये जो कमेटियाँ हैं ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के पास थी। और जो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी हैं, उनके पास कौन कौन सी कमेटीज़ थी? Provincial constitution committee, advisory committee on fundamental rights, minorities and tribal and excluded areas. तो इन सब चीज़ों पर जो कमेटीज़ थी ये किन के पास थी? ये सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के पास थी। तो जो सेक जो फोर्थ पॉइंट है हमारा वो क्या है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो जैसा कि सभी लोग जानते होंगे, मुझे लगता है कि जो हेड थे इस कमेटी के, ड्राफ्टिंग कमेटी के जो हेड थे वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी हैं। इसमें उतना याद करने की कोई बात नहीं है क्योंकि ये बहुत ही फेमस पर्सनालिटी हैं, हालांकि और भी दूसरे भी बहुत फेमस हैं बट तो अब हम डिस्कस करते हैं कि important facts about Indian constitution. अब इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या क्या है indian constitution के। सबसे पहले क्या है, elephant adopted as constituent assembly symbol. जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का जो सिंबल था उस वो क्या अडॉप्ट किया गया था? वो एलिफेंट अडॉप्ट अडॉप्ट किया गया था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का सिंबल। तो सेकंड जो है हमारे पास वो क्या है, S N Mukherjee was chief draftsman of constitution in constituent assembly. Constituent assembly में जो एस एन मुखर्जी थे ये चीफ ड्राफ्टमैन थे। ये हमारा सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गया। And the third important most important point जो है हमारे पास वो है जो ये है हमारे प्रेम बिहारी रायजादा जी हैं, इन्होंने क्या किया था, इन्होंने अपने हाथों से कॉन्स्टिट्यूशन को लिखा है, अपने हाथों से, यानी ये कोई प्रिंटेड नहीं था बल्कि उन्होंने अपने हाथों से इसे लिखा है। तो जो नंदलाल बोस जी हैं and B R Sinha decorated and beautified the constitution. Constitution को इन्होंने डेकोरेट किया था और इसको खूबसूरती से आगे पेश किया था। कौन कौन थे वो? Nandlal Bose and B R Sinha. तो फिफ्थ पॉइंट है हमारा Hindi version calligraphy done by Vasant Krishna Vaidya. जो वसंत कृष्ण वैद्या जी हैं इन्होंने हिंदी वर्जन किया था कॉन्स्टिट्यूशन का, लेकिन जो नंदलाल बोस जी हैं इन्होंने इसको खारिज कर लिया था। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। तो I hope कि आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। तो अगर आपको ये लेक्चर पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर से ज़रूर इसे साझा करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you. जय हिंद।